भारत के पश्चिमी घाट के वर्षावनों में एक अजीब सा दिखने वाला प्राइमिट रहता है। शेर की पूंच वाला मकाक जिसे व्रिक्षवासी भी कहा जाता है। लगभग 4000 की आबादी के साथ शेर की पूंच वाले मकाक भी मानव अतिक्रमन की चुनोतियों के साथ जी रहे हैं। ऐसा माना जाता है कि वर्षावनों के लुप्त होने से उनका व्यवहार बदल रहा है और वे भोजन के लिए मनुश्यों पर अधिक निर्भर होते जा रहे हैं। और पेडों की चाया से नीचे आकर खाना इकठा कर रहे हैं। शेर की पूँच वाला मकाक स्वभाव से सर्वाहारी होता है। वैसे तो फल उनके आहार का प्रमुक हिस्सा हैं। मगर कभी-कभी वे कीडे, छिपकली, पेड के मेंधक और विभिन छोटे स्तन धारियों के मांस भी खा लेते हैं। शेर की पूँच वाला मकाक वर्तमान में सबसे दुरलब मकाक प्रजातियों में से एक है। केरल के साइलेंट वैली नेशनल पार्क और तमिलनाडू के अनामलाई टाइगर रिजर्व में इन्हें देखा जा सकता है।